हेलो दोस्तों, आज हम collar wale blouse ki cutting करेंगे। तो मैंने इसे चार लेयर्स में फोल्ड कर रखा है। तो अब हम निशान लगाएंगे। तो मैंने इसका शोल्डर छः इंच रखा है। collar wale blouse की शोल्डर छः इंच लिया जाता है और इसका आर्म होल छः इंच लिया है। इस तरह से यहाँ पर निशान लगाने के बाद फिर हम इस तरह से इस तरफ से निशान लगाएंगे। इसे राउंड शेप देते हुए इस तरह से गोल कर देंगे। जो हमारा फ्रंट का होता है वहां से हम आधा इंच अंदर की तरफ एक्स्ट्रा लेते हैं आर्म होल। तो अब हम यहाँ से इस तरह से निशान लगाएंगे और यहाँ पे भी हम ऐसे ही गोल राउंड शेप देते हुए गोल कर देंगे इस तरह से। जब हम यहाँ से काटेंगे तो हम जरा सा इसमें नीचे की तरफ लेंगे। अब हम गले के निशान लगाएंगे। तो मैंने इसमें ढाई इंच पर निशान लगाया है और तीन इंच मैंने इसकी लेंथ रखी है गले की। इस तरह से रखने के बाद फिर हम इसे राउंड शेप देंगे, गोल करेंगे और शोल्डर को हम डाउन करेंगे आधा इंच। अब हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो मैंने इसकी चेस्ट नाइन इंच रखी है। एक इंच हमारा मार्जिन का हो जाएगा तो ये टेन इंच हो जाएगा। एट एट इंच हम मैंने नीचे रखा है और डेढ़ इंच इसका मार्जिन का हो जाएगा तो ये दस हो जाएगा। तो इस, इन तीन दोनों पॉइंट को हम इस तरह से ज्वाइंट करेंगे। अब हम डॉट का निशान लगाएंगे। तो मैं इसमें दस पर लगा रही हूँ, साढ़े दस पर। तो मैं इसे प्रिंस कट शेप दूंगी collar wale blouse को। तो यहाँ पे हम चार इंच लेंगे, यहाँ से हम तीन साढ़े तीन लेंगे।
ये तो इस इसमें मेरा कपड़ा नहीं बच रहा है तो बेल्ट मैं अलग से लगाऊंगी। तो इस तरह से हम कर्व शेप देते हुए इस तरह से गोल कर देंगे और यहाँ से हम अंदर की तरफ दो इंच पर निशान लगाएंगे। इसे इस तरह से इसे हम थोड़ा सा इस तरह से कर देंगे, जिसका शेप बनने के बाद इसके पफ अच्छी बनती है इस तरह से। तो अब हम इस पर कटिंग करेंगे। पहले मैं इसे काट कर अलग अलग कर दूंगी बैक को। जब हम काटेंगे तो यहाँ से हल्का सा डाउन कर देंगे नीचे की तरफ। ये मेरे गले की कटिंग हो गई। यहाँ से हम
सिलेंडर का रबड़ निकाल के सिलेंडर में लगा दो, गैस निकल रहा। और ये जलाने जा रहा तो।
इस तरह से हमारे बैक की कटिंग हुई। अब हम फ्रंट की सॉरी बैक की कटिंग हो गई। अब हम फ्रंट की कटिंग कटिंग करेंगे। तो मैं गले का निशान लगा दी। गला का निशान मैंने इसे एक इंच पर लगाया, इसकी चौड़ाई और ढाई इंच सॉरी लेंथ इसकी एक इंच लगाई है और चौड़ाई इसकी ढाई इंच रखी है। अब इसे राउंड शेप देते हैं, इसे हल्का सा इस तरह से गोल कर देंगे बस इस तरह से। अब हम कॉलर की कटिंग करेंगे। तो कॉलर की कटिंग करने के लिए मैंने इसकी चौड़ाई लेंथ इसकी साढ़े दस रखी है और नीचे से मैंने दो इंच लिया है। तो अब हम निशान लगाएंगे यहाँ से इस तरह से।
तो ये गला बनने के बाद बहुत सुंदर लगता है इस इस ब्लाउज में। तो मैं इस इस कॉलर में डबल डबल कॉलर की शेप दे रही हूँ इसमें इस तरह से। एक बार हम इसे इस तरह से करेंगे इसी को, और फिर इसे इस तरह से करेंगे तो ये डिजाइन सा बन जाएगा इसमें डबल कॉलर का। तो अब हम इसमें कटिंग करेंगे। तो ये हमारे कॉलर की कटिंग हो गई और ये बनने के बाद बहुत सुंदर लगता है इस इस, इस ब्लाउज में। ये हमारा बैक हो गया, ये हमारा फ्रंट हो गया और ये हमारी पफ बनकर तैयार हो गई इस तरह से। और ये हमारा कॉलर है जो हमें फ्रंट में इसमें ज्वाइंट करना है। इस इसमें ज्वाइंट करने के बाद इसमें हम पहले हम इस पैटर्न को कपड़े पर बना लेंगे, फिर हम इस पर कटिंग करेंगे, फिर हम इस इसे इसे ज्वाइंट करेंगे इसमें गले में। तो ये बनने के बाद बहुत सुंदर लगता है इस तरह से। और जब हम पफ की कटिंग करेंगे तो हमें एक्स्ट्रा कपड़ा लेना पड़ता है यहाँ से यहाँ तक, और दूसरी साइड भी हमें एक्स्ट्रा कपड़ा लेना पड़ता है, तो जिससे कि हमारी पफ अच्छी बन जाए और छोटी ना पड़े। इस इस वजह से हमें एक्स्ट्रा कपड़ा इसमें लेना पड़ता है आधा आधा इंच। तो ये हमारे collar wale blouse ki cutting हो गई।